Hello student, I hope you are good and uh, utilizing your time in studies. So today we are going to start our second chapter of grammar, that is sentences. हमने ये चैप्टर पहले कर लिया है, मतलब कि हाफ ही किया है, उसका ए बी और सी पार्ट तक ही किया है। वो आप पहले वाली वीडियो में देख सकते हो, वो मेरी प्लेलिस्ट बनी हुई है चैनल पे ही, आप देख सकते हो। और उससे आगे हम करेंगे। ये रहेगी हमारी ग्रामर जोन Eduline जोन सी है पब्लिकेशन, और क्लास रहेगी फोर्थ, क्लास है सेकंड, चैप्टर नेम है Sentences। और डायरेक्ट अब हम स्टार्ट करेंगे इसके डी पार्ट से, क्योंकि ए बी सी हमारा हो चुका है और डी पे चलते हैं। तो इसके अंदर कुछ थ्योरी दी हुई है आपकी और उसी से रिलेटेड ही आगे एक्सरसाइज है। तो हम पहले इसी को ही अच्छे से कवर कर लेते हैं ताकि हमें आगे कोई भी डिफ़िकल्टी ना कर फेस ना करनी पड़े। इसमें दिया हुआ है इंटेरोगेटिव Sentences, मतलब कि क्वेश्चन मार्क वाले, जब हमसे कोई क्वेश्चन पूछा जाता है और उसके अंदर इंटेरोगेटिव कैसे हम यूज़ करते हैं। इसमें दिया हुआ है an interrogative sentence ask a question, ठीक है, it and ends with a question mark, मतलब कि ये सिंबल भी दिया हुआ है और आपसे कोई क्वेश्चन पूछेगा तब ये यूज़ होगा, तब ये माना जाएगा कि ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। देखिए, एक तो मैं कह दूं कि Zara is a good student, ठीक है, लेकिन मैंने इज़ आगे लगा दिया, जो उसकी हेल्पिंग वर्ब थी वो मैंने आगे कर दी, तो वो हमारा इंटेरोगेटिव बन जाएगा और लास्ट में आ जाएगा क्वेश्चन मार्क। कैसे? Is Zara a good student, मतलब इसका मतलब हुआ कि वो हमसे पूछ रहा है कि ज़ारा क्या एक अच्छी स्टूडेंट है। एक तो हम बता दें कि ज़ारा एक अच्छी स्टूडेंट है, एक हमसे कोई पूछे कि क्या वो अच्छी स्टूडेंट है, इस तरह से होता है ये। सेकंड है does Mohit enjoy playing badminton, क्या वो बैडमिंटन को खेलते हुए इंजॉय करता है, तो क्या है ये क्वेश्चन मार्क आएगा, तो डज इसने पहले लगा दिया। आगे दिया हुआ है we can change a statement into a question, ठीक है, स्टेटमेंट को हम क्वेश्चन में चेंज कर सकते हैं by adding words such as is, are, do और डज, मतलब कि हमें ये वर्ड्स यूज़ करने पड़ेंगे, is, are, do और does at the beginning of the sentence, मतलब कि सेंटेंस के स्टार्टिंग में ही ये अगर हम ऐड कर देंगे और लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा देंगे तो हमारा क्या माना जाएगा कि this is interrogative sentence. तो चलिए फिर अब हम करते हैं इसकी एक्सरसाइज स्टार्ट। फर्स्ट में दिया हुआ है कि mummy bakes a cake every week, बता दिया स्टेटमेंट है कि मेरी मम्मी हर सप्ताह केक को बनाती है, बेक करती है। लेकिन अगर मैंने ये बनाना है क्वेश्चन में तो क्या हो जाएगा, डज आगे आएगा, डज थर्ड, थर्ड पर्सन के लिए, तो डज मम्मी, यहाँ पर बेक्स नहीं आएगा, ओनली बेक आएगा, आप एस को कट कर देना, हटा देना उसको। Does mummy bake a cake every week और फिर लगाना है आपको क्वेश्चन मार्क।
लास्ट में क्वेश्चन मार्क जरूर लगा देना। सेकंड है your name is Deepti Kapoor, मतलब कि किसी ने बता दिया स्टेटमेंट है, लेकिन अगर हमने किसी से पूछना हो तो क्या करेंगे, ये जो सा ये इज़ है इसको हम स्टार्टिंग में ले आएंगे तो क्या हो जाएगा, is your name is Deepti Kapoor, तो क्वेश्चन मार्क लास्ट में हो जाएगा। थर्ड है Nagaland is a state in the northern eastern past part of the India. तो ये जो सा इज़ दिखाई दे रहा है आपको, इस इज़ को ना हम स्टार्टिंग में ले आएंगे, इससे ये क्या बन जाएगा, हेल्पिंग वर्ब आगे लगाने से, देखो ये ऐड करने से तो हमारा ये क्वेश्चन मार्क में इंटेरोगेटिव सेंटेंस में चेंज हो जाता है। तो क्या बनेगा, is Nagaland a state in the northern eastern part of the India. Fourth रहेगा ग्रैंडपा लाइक्स, यहाँ पर एस को आप हटा देना, ठीक है, और हमने बनाना है इंटेरोगेटिव में तो क्या आएगा, डज, डज लगेगा ग्रैंडपा के लिए। Does grandpa like to spend time in the garden. Fifth है देयर आर मैनी फेमस, यहाँ पर देयर आर है तो आर को आप पहले कर देना और देयर को आप बाद में कर देना, तो हमारा क्या बन जाएगा, are there many famous monument in Delhi, क्या दिल्ली में बहुत सारे फेमस या प्रसिद्ध स्मारकें हैं। सिक्स्थ है मेहर एंड मीना, तो मैंने क्या कर दिया, डू, ज़्यादा के साथ डू लगता है, एक इंसान हो तो डज लगता है, मतलब सिंगुलर के साथ डज, प्लूरल के साथ do. Do the Meena Mehar and Meena swim every Tuesday, फिर आ जाएगा क्वेश्चन मार्क। ये मैंने एरो तभी लगाए हैं कि इसके आगे आपको ये सेंटेंस कंप्लीट करना है, आप अपनी अच्छी सी हैंड राइटिंग में इसको फुलफिल कर लेना। इसी के साथ ही हमारा होता है डी पार्ट कंप्लीट। नेक्स्ट देखिए, इसने दिया हुआ है एक बॉक्स के अंदर questions are begin with words such as who, what, why, when, where, how and how many. मतलब कि डब्ल्यू एच फैमिली इसने दी हुई है कि जब हम क्वेश्चन की स्टार्टिंग करते हैं तो कैसे होते हैं, हु लगा देते हैं, व्हाट मतलब कब, क्या, कैसे, क्यों, किस लिए, ये लगाते हैं जब हमने कोई क्वेश्चन पूछना हो, ठीक है। अब इसने क्या की हुई है, ये पिक्चर दी हुई है और पिक्चर को देख करके इसने सारे आंसर आंसर दे दिए हैं। क्वेश्चन हमने खुद बनाने हैं और इसने पहले ही दे दिया कि ये वाले वर्ड्स आप यूज़ कर लेना और डब्ल्यू एच फैमिली यूज़ करके ही आप सारे क्वेश्चन बिल्डअप कर देना। इसमें दिया हुआ है look at the picture given below और रीड द आंसर। हमको आंसर रीड करने हैं और फ्रेम क्वेश्चन, क्वेश्चन को फ्रेम करना है यूजिंग क्वेश्चन वर्ड्स। ये जो से ऊपर वर्ड्स दिए हुए हैं इसी की हेल्प से हमने करने हैं। पिक्चर में देखो आइसक्रीम लिए हुए है राघव, उसकी मम्मी उसके साथ है और वो देख रहा है बर्ड को और वो एक पुल के ऊपर खड़ा है, ब्रिज के ऊपर है। देखिए फर्स्ट है इसने आंसर दिया है Raghav is holding an ice cream in his hand, कि राघव ने आइसक्रीम कहाँ होल्ड किया, अपने हैंड में। तो मैंने क्वेश्चन क्या बना दिया, what is Raghav holding in his hand, और यहाँ पे आ जाएगा क्वेश्चन मार्क।
सेकंड इसने आंसर दिया हुआ है he is standing by the road side. ये तो आंसर है कि वो रोड साइड खड़ा है, लेकिन क्वेश्चन क्या बनेगा? क्वेश्चन बनेगा वेहर। वेहर मीन्स कहाँ। वेहर इज राघव स्टैंडिंग, कि वो कहाँ खड़ा है। वट का मतलब हो गया क्या और वेहर का मतलब हो गया कहाँ। थर्ड है his mother is with him, कि उसकी मम्मी उसके साथ है। तो इसका क्वेश्चन बनेगा who is with him. Who होता है हमारा कौन, कि इसके साथ कौन है। अगर आपको हिंदी में इनके वर्ड्स पता है तो आप अच्छे से अप्लाई कर दोगे। Who is with him. Next है we can see one bird, कि हम, हम एक पक्षी को देख सकते हैं। One word, one bird, okay. ये आएगा how many birds can you see, कि आप कितने बर्ड्स देख सकते हो। फिर fifth, he looks very happy, कि वो बहुत ज़्यादा खुश दिखाई दे रहा है। तो हमने क्या किया, how, how means होता है कैसे, how does he looks, how means होता है कैसे, how does he look. Last वाला है Raghav seems happy because he has got an ice cream. वो बहुत ज़्यादा खुश दिखाई दे रहा है क्योंकि उसने एक आइसक्रीम पा ली है। तो हम पूछेंगे कि वो क्यों हैप्पी दिखाई दे रहा है, तो वाहे, वाहे का मतलब होता है क्यों। Why does Raghav seem happy. I hope आपको ये सारे समझ में आ गए होंगे। हमने डब्ल्यू एच फैमिली लगानी है, आंसर इन्होंने करके दिए हुए थे, हमने क्वेश्चन बिल्डअप करने थे और जो कि हमने कर दिए हैं। और आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो एज you wish, otherwise आगे चलते हैं। आगे एक्सक्लेमेटरी Sentences, इसके अंदर आपको एक वो होते ना सडन फीलिंग, स्ट्रॉन्ग इमोशन या फिर end with an exclamation mark, इसके अंदर ये दिया हुआ है। We can sometime change a statement into an exclamatory sentence by using the word what or how at the beginning of the sentence. मतलब कि इसने बताया हुआ कि स्ट्रॉन्ग फीलिंग हो, थोड़ा सा इमोशन हो, थोड़ा सा एकदम सडन फीलिंग आ जाए, एक्साइटमेंट आ जाए, इस तरह से हम लगा देते हैं एक्सक्लेमेटरी का साइन। मतलब कि एक सीधा सा डंडा और लास्ट में बिंदी, ये होता है विस्मयादिबोधक चिन्ह। कुछ भी हमको लगे सरप्राइजिंगली। जैसे इसने बोला था it is a hot today, ये तो स्टेटमेंट है, इसी को ही हमने चेंज करना, कुछ स्पेशल बनाना हो, इसको हवा सा बनाना हो तो क्या कर देंगे, what a hot day today. मतलब कि थोड़ा जोर दे के उसने बोला कि कितना गर्म दिन है, मतलब कि जैसे उसने पहले कभी देखा ही ना हो। फिर यू आर वेरी क्लेवर, कि आप बहुत ज़्यादा चतुर हो। और फिर उसी के मुंह के ऊपर कहना how clever you are, तुम तो बहुत चालाक हो। मतलब कि थोड़ा सा एक्सप्रेशन ऐसे दे देना कि फीलिंग स्ट्रॉन्ग आ जाए और सामने वाला समझ जाए कि वो कहना क्या चाहता है, कि कितनी स्ट्रॉन्ग फीलिंग से उसने आंसर दिया है।
लेकिन आप एक्सक्लेमेटरी मार्क में और इंटरजेक्शन में कंफ्यूज मत हो जाना। ये स्टेटमेंट के लास्ट में लग रहे हैं और इंटरजेक्शन एक वर्ड के लास्ट में लगेंगे। स्टेटमेंट के लास्ट में लगने वाले एक्सक्लेमेटरी होते हैं। फिर है एफ वाला पार्ट इसका, राइट स्टेटमेंट और एक्सक्लेमेटरी फॉर दी Sentences. पहले तुमने राइट करना है, okay. Then change them from statement to exclamatory और वाइस वर्सा, मतलब कि अगर आपको उल्टा दिया तो उल्टा करो, उल्टा दिया तो उल्टा करो, मतलब कि जैसा दिया हो ना उसका उल्टा बना देना। फर्स्ट है that was a very scary movie, कि वो बहुत ज़्यादा स्केरी मूवी थी, ठीक है। ये तो है हमारी स्टेटमेंट, तो मैंने लिख दिया एस, आप पूरा लिख लेना। और मैंने चेंज किया इसको एक्सक्लेमेटरी साइन में, कैसे, what a scary movie that was, वो कितनी स्केरी मूवी थी, क्या स्केरी मूवी थी, व्हाट आगे लगा दिया और लास्ट में लगा दिया एक्सक्लेमेटरी साइन, तो बस वो फीलिंग चेंज हो गई। बस फीलिंग ही चेंज करनी होती है और कुछ नहीं है, बात वही है, मीनिंग वही है, फीलिंग चेंज होगी। सेकंड है how gold, how precious gold is, मतलब कि कितना महँगा सोना है। ये एक्सक्लेमेटरी में दिया हुआ है क्योंकि उसने साइन लगाया हुआ है लास्ट में कि कितना सोना महँगा है, सोना कितना महँगा है, क्योंकि आजकल हो ही गया है देखते ही देखते, मतलब कि इ-, अब पिचहत्तर हज़ार क्रॉस कर गया वो, मतलब कि चीन इतना, चाइना इतना खरीद रहा है, इतना खरीद रहा है, वो अपने डॉलर को चेंज करने में वो डरा हुआ है, ताकि अमेरिका अपने डॉलर वाली करेंसी को अगर चेंज कर देगा तो उसका पास जो सा ब्लैक मनी है वो कैसे फिर करेगा। तो उसने क्या सोचा, डॉलर की जगह मैं सोना ही खरीद लेता हूँ, सोना तो कभी भी मतलब कि ऐसे ब्लैक मनी के रूप में नहीं माना जाएगा। तो उसने पूरे वर्ल्ड का वन बाय फोर्थ पार्ट खरीदना स्टार्ट कर दिया है। और आजकल हम देखते ही जा रहे हैं कि बस ये अप्रैल आया है और ये सोना तो कहाँ पैंसठ पे था, अड़सठ पे था, सत्तर पे था, बहत्तर पे था, अब मैं देख रही हूँ पिचहत्तर, सुबह देखा छिहत्तर भी था। <clears throat> अब इसका बनेगा गोल्ड इज़ प्रीसियस, और इसके बाद मैंने ये गलती से लगा दिया एक्सक्लेमेटरी साइन, आप मत लगाना, ये ई था पहले। This is a pleasant surprise, तो फिर ये स्टेटमेंट है, तो मैंने इसको थोड़ा सा बनाने के लिए क्या किया, what a pleasant surprise this is, कितना अच्छा सरप्राइज है। फिर है वी आर वेरी लेट, हम बहुत लेट हैं, तो स्टेटमेंट है, लेकिन how late we are, हम तो कितने लेट हैं, तो वो हो जाएगा एक्सक्लेमेटरी साइन, थोड़ी सी फीलिंग को स्ट्रॉन्ग कर दिया। और लास्ट हो जाएगा what a silly mistake I made, कितनी मूर्खता वाली मैंने बात की है, तो ये एक्सक्लेमेटरी साइन पहले लगा हुआ था, इधर मत लगाना, मेरे से गलती से लग गया ये। अब आप लगाओगे इसके आंसर में I made a silly mistake, मैंने एक सिली मिस्टेक कर दी है, तो आप सेकंड में मत लगाना, फिफ्थ में मत लगाना, क्योंकि ये पहले से था और हमने स्टेटमेंट बनानी थी, बाकियों की स्टेटमेंट बनी हुई थी, एक्सक्लेमेटरी बनाना था।
अब आ गया अभी इंटरजेक्शन। अब इनमें आप कंफ्यूज मत होना। इंटरजेक्शन देखो ये एक वर्ड के बाद वो ऐसे वाला साइन लगा रहा है, एक्सक्लेमेटरी में पूरे सेंटेंस के बाद वो लगा रहा था, ठीक है। और एक एक्सेप्शनल केस भी दिया हुआ है, देखो an interjection is a good use to express a sudden और स्ट्रॉन्ग इमोशन, ठीक है, एक्सप्रेस कर देगा लेकिन सिर्फ एक वर्ड के थ्रू करेगा वो। And interjection is also use used with an exclamatory mark, ठीक है। और ये तो हो जाएगा। आप लास्ट वाली लाइन देखो, interjection can also be used as part of a longer sentence. Longer sentence के लिए यूज तो कर सकते हैं, in which case they are followed by a comma, लेकिन आपको कोमा लगाना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। मैंने यही बताया कि एक वर्ड के बाद आपका क्या लगेगा, एक्सक्लेमेटरी साइन। अगर आप नहीं लगा रहे तो वहाँ पे कोमा लगा के लास्ट में लगा दो, मतलब कंफ्यूज नहीं होना। एक्सक्लेमेटरी कौन सा है, इंटरजेक्शन कौन सा है। इंटरजेक्शन एक वर्ड के लिए है और एक्सक्लेमेटरी पूरे सेंटेंस के लिए है। अब हम करेंगे इसका जी पार्ट। इसके अंदर दिया हुआ है filling the blanks with the suitable interjection. First है ओ नो, क्या आएगा, oh no my computer has crash. Computer क्या हो गया, क्रैश। यहाँ पर देखो एक वर्ड के बाद आया ये वाला साइन, पूरे सेंटेंस के बाद नहीं आया, इसको इंटरजेक्शन बोलते हैं। सेकंड है वो you draw so well, आपने कितनी अच्छी ड्राइंग की है। थर्ड हो जाएगा you will woke up the baby, तुम बेबी को जगा दोगे तो वो करते हैं ना एकदम, कोई भी आता है दरवाजे के ऊपर पहले उसको इशारा कर देते कि ज़्यादा मत खटखटाओ। फोर्थ है hello my name is Alok Aloka. Fifth हो जाएगा congratulation you have won the first prize. और सिक्स्थ है yummy the food looks delicious. यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, इसको देख करके कोई कह रहा है कि बहुत यमी है, I want to eat it. अब हम करेंगे अफर्मेटिव एंड पॉजिटिव सेंटेंस। इस बुक की ये अच्छी बात है कि थ्योरी दी हुई है, उसी से रिलेटेड एक्सरसाइज दी हुई है, मतलब खिचड़ी नहीं बनाई हुई कि बच्चों को कंफ्यूजन में डाल दें, इजी सी है। इसमें है statement are also called assertive sentence. इसमें ये देखो अफर्मेटिव होता है क्या, अफर्मेटिव को भी पॉजिटिव बोला जाता है और पॉजिटिव भी पॉजिटिव ही होता है, बस थोड़ा सा नेम चेंज किया हुआ है ताकि आने वाले क्लासेस में बच्चे हर एक वर्ड को सीख पाएँ। थोड़ा सा उसने वर्ड चेंज कर दिया, मतलब यही होता है। और इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, नेगेटिव, जिसके अंदर नोट लग जाता है। नोट का तो पता ही है कि मैं ये नहीं करूँगा, मैं ये नहीं जाऊँगा, मैं वो नहीं पहनूंगा, ये नहीं वाले आ जाएंगे नेगेटिव में। बाकी अफर्मेटिव और पॉजिटिव एक ही चीज़ है। इसमें दिया हुआ है tick the positive sentence and cross the negative sentence, ठीक है। Shyam loves to read and watch movie. अब इसके अंदर मैंने कहीं भी ना नहीं देखा, हाँ की बात देखी कि वो उसको रीडिंग भी पसंद है, उसको वॉचिंग भी पसंद है, तो क्या कर दिया, टिक। फिर है we are not going to the party, मैं पार्टी में नहीं जा रहा, तो क्या आ जाएगा, क्रॉस।
फिर Ravi does not like to play cricket, not आएगा, नोट क्रॉस कर दिया। फोर्थ है पापा डज नॉट इंजॉय ड्राइविंग, कि उनको ड्राइविंग करनी अच्छी नहीं लगती, तो क्या आ जाएगा नोट वाला क्रॉस। फिर हमारा Billu has a new puppy, इसके अंदर क्या आएगा, अफर्मेटिव है, पॉजिटिव है। सिक्स है our washing machine has broken, टूट गई भाई, ठीक है, नोट तो नहीं कहा। सेवन्थ है you have not finish your milk, आपने अपना दूध पूरा नहीं किया है, तो यहाँ पर आ जाएगा नोट। कैसे आया, क्रॉस करें, ये हैव नोट है, ये शॉर्ट फॉर्म दी हुई है, एच ए वी हैव, और ये हो जाएगा हमारा नोट। नोट जहाँ दिख जाए वहीं पे आप क्रॉस कर देना, और जहाँ आपको पॉजिटिव दिखाई दे, मतलब नोट ना दिखाई दे, तो आप कर देना इसका अफर्मेटिव सेंटेंस। आगे दिया हुआ है when the verb is made up of two words we put not after the first verb to make a negative sentence, he is sleeping, he is not sleeping. Okay, तो ये हो गया हमारा एच पार्ट तक। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करना मत भूलना, अपनी क्लास में शेयर करना और फ्रेंड सर्कल में अगर टीचर है तो टीचर्स वाले ग्रुप में, ताकि और बच्चों की भी हेल्प हो सके। और अगर आप मुझे कमेंट करेंगे नेक्स्ट वीडियो के लिए तभी मैं नेक्स्ट बनाऊंगी, अदरवाइज़ मुझे पता कैसे लगेगा कि इस बुक का सोल्यूशन भी आप सभी को चाहिए है। तो प्लीज़ कनेक्ट रहें मेरे चैनल के साथ, सब्सक्राइब करें इसको, और थैंक यू।